नमस्कार दोस्तों मैं प्रसांत और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आपको आपके दोस्तों ने और सुब चिंतपों ने पार्सप पर, फेस्बुक पर और अन्या माध्यमों से साबधान करा होगा कि 29 अपरेल को ये प्रच्वी खतम वने वाली है 29 अपरेल 2020 को प्रच्वी से मादफ सब्यधा का नास हो जाएगा दोस्तों एक ऐसा मेस्ज है जो हमारे देश में बहुत तेजी से बाइरल हो रहा है दोस्तो उस मेसिज में बताय जा रहा है कि 29 अपरेल 2020 को 10 बजे हमारी प्रथवी से एक हिमालिय परवत की बरावर एक गिरह टकराएगा और उस गिरह के टकराने के बाद पूरी प्रथवी का बिनास हो जाएगा मानफ सब्यदा का नास हो जाएगा तो दोस्तो आज मैं आपको पता हुआ कि इस दावे में कितनी सचाई है कि आप बाके में ही 29 अपरेल 2020 को ये प्रथवी खतम होने वाली है दोस्तो आपको पताता हूँ असल में ये ख़वर सुरू कहां से ही दोस्तो एक बिदेसी मीडिया ने ये ख़वर फैलाई ये लिखा कि 29 अपरेल 2020 को ये प्रथवी खतम हो जाएगी दोस्तो उसके बाद ये बाइरल मेसेज इंडिया में बाइरल होने लगा भारत में बहुत सारे लोग इसे अपने दोस्तों के साथ अपने परिवार वालों के साथ सेयर करने लगे कि 29 अपरेल 2020 को ये प्रथवी खतम हो जाएगी तो दोस्तों जैसे ही ये बाद नासा को पता चली कि इस तरह का बाइरल मेसेज पूरे विस्व में फैलाया जा रहा है तो दोस्तों नासा के एक अधिकारी ने इस पर इसपस्टी करन दिया है तो दोस्तों नासा के उस बैग्यानिक ने इसपस्ट कह दिया है कि 29 अपरेल 2020 को प्रथवी से कोई भी गिरह नहीं टकराएगा दोस्तों मैं उन्होंने माना है कि एक गिरह है लेकिन वो प्रथवी की कफसा से 6.2 मिलियन किलोमेटर दूर से गुजरेगा दोस्तों ये जो गिरह है नासा ने इसे 1998 में देखा था और जब से ही नासा एजेंसी इस गिरह पर नजर बनाई हुए है और दोस्तों नासा के अधिकारियों ने कहा है कि 29 अपरेल 2020 को इस गिरह से प्रथवी को कोई भी खत्रा नहीं है ये गिरह 29 अपरेल 2020 को प्रथवी की कहसा से 6.2 मिलियन किलो मिटर दूर से गुजरेगा और इससे कोई भी नुकसान नहीं होगा दोस्तों एक तरफ तो कुरोना का वायरस का डर पूरे देज में फैला हुआ है और दूसरी तरफ इस तरह के मेसेजों को बायरल करके डर फैलाया जा रहा है और दोस्तों ये बिल्कुल भी सही नहीं है ये बिल्कुल ही जूट बात है प्रथवी को 29 अपरेल 2020 को कोई भी खत्रा नहीं है नासा के बैक्यानी को ने साभ कहा दिया है कोई भी खत्रा नहीं है तो दोस्तों आप ऐसे पायरल मेसेजों से बचके रहेए ऐसे मेसेजों के जासे में ना आए और दोस्तों इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें ताकि लोगों का भ्रहम दूर हो सके और बाते पसंद आई हूं तो दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें जय हैं दोस्तो